Welcome to my channel I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊँगी class ten English first flight book का चैप्टर ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया अब भाई ये है तो एक चैप्टर बट है इसमें तीन पार्ट ठीक है? तो बेसिकली तीन चैप्टर्स ही है। तीन अलग अलग नाम है और तीन अलग अलग चीज़ों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहला चैप्टर जो है ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया का पार्ट वन जो आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ इस वीडियो में, वो है अ बेकर फ्रॉम गोवा यहाँ पे हम गोवा के जो बेकर्स हैं, उनके बारे में जानेंगे कि देखो जब गोवा काफ़ी समय तक पोर्चुगीज़ रूल चलता था गोवा में, ठीक है? पोर्चुगीज़ तो चले गए, बट गोवा में अभी भी जो पोर्चुगीज़ की लोव्स ऑफ ब्रेड है, फेमस ब्रेड जो है, बेकर जो है, वो गोवा में अभी भी फेमस है। गोवा में अभी भी बहुत सारी बेकरीज हैं जहाँ पे वो टेस्टी टेस्टी ब्रेड बनती हैं और आज भी गोवा के लोग सुबह नाश्ते में और फेस्टिवल्स के टाइम पे उन ब्रेड्स को इंजॉय करते हैं और ब्रेड बहुत इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो एक हिस्सा है उनके कल्चर का, ठीक है। तो पहला वाला जो चैप्टर है बेकर फ्रॉम गोवा, उसमें जो हमारे राइटर है जिनका नाम ऑब्वियसली आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये है हमारा एक, हम लोगों ने क्या है एक प्रॉमिस करा है आप सभी क्लास टेन वाले भाई बहनों ने मेरे से कि हर एक चैप्टर में राइटर का नाम आप बताओगे कमेंट सेक्शन में अपने फेवरेट इमोजी के साथ। यहाँ पे तो एक ब्रेड वाला इमोजी लगाना है या डोनट वाला टेस्टी सा, ठीक है, क्योंकि ये चैप्टर में हम ब्रेड्स के बारे में जानेंगे, टेस्टी टेस्टी चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। तो पहले चैप्टर में गोवा की बेकरीज के बारे में जानेंगे। दूसरा चैप्टर जो वो एक कूर्ग नाम की जगह का है, जो एक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल प्लेस है। जैसे कि हम हिल स्टेशंस पे जाते हैं तो हमें अच्छा लगता है, वैसे ये जब चैप्टर पढ़ोगे तो तुम्हें इतना अच्छा लगने वाला है। एक इतनी सुंदर जगह जिसे कहा जाता है कि शायद स्वर्ग से ही नीचे आ गया है ये हमारी धरती पे। क्या नाम है? कूर्ग है, ठीक है। तीसरा चैप्टर जो है उसका नाम है टी फ्रॉम असम। वहाँ पे दो दोस्त हैं और वो असम जा रहे हैं। एक असम का रहने वाला ही है, उसके फादर जो है टी गार्डन के जो टी एस्टेट्स होती है उन, उन वहाँ पे मैनेजर है, तो वो अपने दोस्त को लेके गया, चला तुझे असम घुमा के लाता हूँ। तीनों ही चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है। तो अभी शुरू करते हैं हम अपने पहले चैप्टर से, a baker from Goa. Okay guys, तो आज हम पढ़ेंगे अपना chapter a baker from Goa. अब इस वाले चैप्टर में क्या होने वाला है, हमारे जो ऑथर हैं वो याद करेंगे उन दिनों को जब वो छोटे थे और उस ज़माने में बेकर्स कितने फेमस रहा करते थे, वो सब बातें वो हमें बताएंगे अपने बचपन की कि वो कैसे बेकर को अपनी मेमोरीज में उनका वो बेकर्स हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। This is a pen portrait of a traditional Goan village. Pen portrait क्या है, हमारे ऑथर ने लिखा है ट्रेडिशनल गोवा के विलेज के बारे में, उनके बेकर के बारे में। और ये जो है बेकर्स बहुत फेमस रहा करते थे, ब्रेड्स बहुत खाते थे गोवा के अंदर जब पोर्चुगीज़ का रूल था। अब पोर्चुगीज़ नहीं है बट अभी भी जो है वो बेकर्स हैं और ब्रेड अभी भी खाई जाती है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो ऑथर जैसे ही चैप्टर शुरू होता है बताते हैं कि हमारे जो एल्डर पीपल है ना, यानी कि हमारे आगे जो बूढ़े लोग हैं, वो कई बार उन दिनों को याद करते हैं कि जब वो लोग छोटे थे और पोर्चुगीज़ का रूल था तो उस ज़माने में बहुत ब्रेड्स बना करती थी। वो कई बार उन दिनों को याद करते हैं। बट हाँ, ऐसा नहीं है कि वो ब्रेड अब भी कंज्यूम नहीं करी जाती है, नहीं, जो वो पोर्चुगीज़ है वो तो चले गए हैं बट गोवा के अंदर ब्रेड्स एंड बेकर्स अभी भी बहुत ज़्यादा फेमस है। वो सबसे पहले हमें ये बताते हैं। देखो गोवा जो है ना, वहाँ पे उस ज़माने में जब जैसे कि जब पोर्चुगीज़ का रूल था उस ज़माने में जो बेकरीज थी, ऐसा नहीं है कि पोर्चुगीज़ रूल ख़त्म होने के बाद वो बेकरीज बंद हो गई, नहीं, बेकरीज अभी भी वहाँ पे है, जो बड़े बड़े फर्नेसेस होते हैं। फर्नेस मतलब क्या, भट्टी जो होती है जहाँ पे जो है आग जलती है और ब्रेड को पकाया जाता है, वो भट्टी अभी भी उनके गाँव में है। बहुत सारे बेकर्स जो हैं वो अभी भी गाँव में हैं। मिक्सर्स ऑफ ब्रेड, यानी कि जो ब्रेड के लिए आटा मिक्स करते होंगे, जो ब्रेड बनाते हैं, ईच एंड एवरी काम जैसे जो पहले चला करता था वो अब भी चलता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है दैट मिक्सर्स हो गए, मोल्डर्स हो गए, और वो लोग जो ब्रेड को बेक करते हैं age old time tested furnaces के ऊपर। Age old time tested furnaces मतलब कि जब पोर्चुगीज़ भी रूल करते थे उस ज़माने की भट्टियाँ भी आज तक चालू हैं वहाँ गोवा के अंदर, और लोग अभी भी ब्रेड को उतना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। जब ऑथर छोटे थे तब भी जो है सुबह सुबह बेकर उनके घर के बाहर ब्रेड बेचने आया करता, जैसे हमारे यहाँ सुबह, अ, सब्जी बेचने के लिए आते हैं ना, ठीक है, वैसे ही गोवा के अंदर ऑथर याद करते हैं कि बचपन में बेकर आते थे ब्रेड बेचने के लिए। तो वो कहते हैं ऐसा नहीं है तभी आते थे, आज भी अगर आप गोवा में जाएंगे और वहाँ पे सड़कों पे सुबह के समय में बेकर जो हैं उनके एक वो कैसे आता है, जैसे कई बार घंटी बजाते हुए आते हैं ना, जैसे कॉटन कैंडी वाले आते हैं कई बार घर के बाहर, तो वो घंटी बजाते हुए आते हैं। तो वैसे ही ये जो बेकर है जब घर के बाहर आते थे तो वो एक बैम्बू रख के लाते थे अपने साथ और एक बास्केट होती थी, और वो जो बैम्बू होता था वो स्पेशली मेड होता था, उसमें एक घंटी लगी होती थी, उसमें से झंग झंग करके आवाज़ आती थी, सो that वो ऐसे चल के आते थे तो पूरे मोहल्ले को पता चल जाता कि भाई बेकर आ गए हैं ब्रेड लेने के लिए। और ब्रेड उनकी स्टेपल डाइट, जैसे हम रोटी खाते हैं तो वो ब्रेड खाई जाती है रोटी के साथ में, ठीक है, रोटी के समय पे। तो वो रोज़ सुबह बेकर आता था ब्रेड बेचने के लिए। तो ऑथर बता रहे हैं कि ऐसा नहीं तब आते थे, अब भी बेकर जो है बहुत फेमस है गोवा के कल्चर में, एंड अभी भी जो है वो प्रोफेशन कंटिन्यू करा गया है। पहले जैसे जब पोर्चुगीज़ का रूल होगा उस समय दादाओं की परदादाओं की जो दुकानें थी, अब उनको उस फैमिली प्रोफेशन को कैरी ऑन करा है आगे के बच्चों ने। और जो बेकर्स हैं गोवा में आज भी उनको क्या बोला जाता है, पैडर। तो एग्जाम में एक नंबर का क्वेश्चन आएगा, बेकर्स को गोवा में क्या बोला जाता है, तो बोला जाता है पैडर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। आप भी जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ बेकर्स को गोवा में क्या बोला जाता है, ठीक है, सही स्पेलिंग के साथ आपको बताना है, ठीक है। तो इतना ऑथर ने बता दिया कि गोवा में अभी भी बेकर्स बहुत ज़्यादा फेमस है, पीपल लव ईटिंग ब्रेड्स, ठीक है, पोर्चुगीज़ ब्रेड्स जो होती हैं। अब ऑथर हमें अपने बचपन में ले जाते हैं, जब वो गोवा में छोटे होते हुए रहा करते थे, तो वो बताते हैं कि देखो जो बेकर था ना वो हमारा एक फ्रेंड हुआ करता था, एक कंपेनियन हुआ करता था और एक गाइड हुआ करता था। वो बेकर को अपने एक दोस्त की तरह मानते हैं, ठीक है, क्योंकि वो रोज़ सुबह सुबह आता था उनके लिए टेस्टी टेस्टी ब्रेड लेके, ठीक है। तो वो बताते हैं बेकर हमारे घर के बाहर दो बार आता था, एक बार सुबह आता था भरी हुई टोकरी लेके, बहुत टेस्टी टेस्टी ब्रेड्स लेके, और एक बार आता था दोपहर के समय में, ऑब्वियसली जब टोकरी खाली हो जाती थी, सारी ब्रेड्स जब बिक जाया करती थी। अब वो कहते हैं सुबह सुबह जैसे ही बेकर आता था तो बच्चे सोए सोए ना उठ जाते थे। क्यों? क्योंकि बेकर वो जिंगलिंग साउंड करते हुए आता था, यानी कि वो जो उसकी घंटी में से झंग झंग आवाज़ आती थी उसके बैम्बू वाली, उसके आवाज़ से सोते सोते बच्चे सारे उठ जाते थे। और वो अब बताते हैं हमारे को कि भाई बच्चे क्यों उठते थे, क्या बच्चों को ब्रेड खानी होती थी? नहीं, वो कहते हैं ब्रेड हमें नहीं खानी होती थी, ये आप ये वाली ब्रेड देख सकते हो, कहते हैं ये ब्रेड हमें नहीं खानी होती थी, ये ब्रेड तो जो घर की मेड सर्वेंट होती है ना वो खरीद लिया करती थी। अब उनकी लैंग्वेज में उन्होंने मेड सर्वेंट को क्या लिखा है, पास्काइन और बास्ताइन। अब एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, भाई पास्काइन बास्ताइन बताओ, तो पास्काइन और बास्ताइन मतलब जो मेड सर्वेंट है। तो सुबह सुबह जब बेकर आता था तो मेड सर्वेंट जो है वो ब्रेड लिया करती थी। बट बच्चे फिर क्यों सुबह सुबह उठते थे, तो ऑथर बताते भाई हमारा इंटरेस्ट रहता था स्वीट ब्रेड के अंदर, ब्रेड बैंगल्स के अंदर। ये देख सकते हो ये होती है ब्रेड बैंगल्स, ठीक है। तो बच्चों को वो ब्रेड नहीं खानी होती, बच्चों को ये मीठी वाली ब्रेड खानी होती थी, ब्रेड के बैंगल्स बने होते थे मीठी ब्रेड के, बहुत पागल से हो जाते थे बच्चे इस मीठी ब्रेड को खाने के लिए, भागते हुए बाहर आते थे बेकर से ये खरीदने के लिए। तो बेकर जब बेचने आता था तो वो क्या करता था ब्रेड्स को, पहले वो एक बैम्बू अपना हाथ में पकड़ता था, उस बैम्बू के ऊपर ही ब्रेड रख देता था, इस फोटो में जैसे देख रहे हो आप, और फिर ब्रेड सबको देता था। अब बच्चे जो है इतनी देर में, क्योंकि उन्हें अपनी मीठी वाली ब्रेड खानी होती थी, भाई हमें ब्रेड पहले चाहिए, एक दूसरे के जो है ना पूरी बास्केट के ऊपर उसके खड़े हो जाते थे कि भाई हमें ब्रेड दो।
करते थे कि तो बहुत
तो कई बार बेकर उन्हें डांट भी देता था। तभी उन्होंने लिखा है कि बेकर उनका कौन था, गाय था। क्या आप इमेजिन कर सकते हो इस चीज़ को कि आपको कोई वेंडर आके डांट देना ही ना, बट उस ज़माने में वो कहते हैं जब मैं छोटा था तो बेकर्स के साथ हमारा ऐसा रिलेशन था, हम उनकी इतनी रिस्पेक्ट करते थे दैट उनको इतना हक था कि वो थोड़ा सा बच्चों को माइल्ड रिव्यू, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डांटते थे, हल्का सा डांट देते थे, क्योंकि बच्चे उनको जो है ना मेड सर्वेंट को उसको ब्रेड नहीं देने देते थे। बच्चों को था कि भाई हम अपनी वाली ब्रेड जल्दी से ले ले। तो ऑथर कहते हैं मुझे याद है कि जब हम उसकी ना बास्केट में उसके डांटने के बाद भी रुकते नहीं थे, हम किसी चेयर पर कभी छत की रेलिंग पर खड़े होकर उसकी बास्केट में झाँकते रहते थे, और जब उसकी बास्केट में झाँकते थे तो इतनी अच्छी खुशबू आती थी ब्रेड की, ताज़ा ताज़ा ब्रेड की बनी हुई, कि मैं अब भी उस चीज़ को ऐसा लगता है कि हाँ अभी की बात हो, ठीक है। तो वो उनको डांट दे रहा था, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। तो वो फिर बच्चों को स्वीट ब्रेड ऑब्वियसली मिल ही जाती थी, और जब वो स्वीट ब्रेड बच्चों को मिलती थी तो ऑथर बताते हैं हम बच्चे ब्रश भी नहीं करते थे, क्योंकि टाइगर हंट करने से पहले ब्रश नहीं करता है। बेसिकली वो कहना चाह रहे थे कि बच्चे इतने पागल हो जाते हैं खाने के लिए स्वीट ब्रेड को, वो इतनी टेस्टी होती है कि वो मैंगो लीव्स को पूरा बना ब्रश बना के जैसे ब्रश किया जाता है मैंगो लीव्स को वो पील करके, वो कह रहे इतना टाइम बच्चे वेस्ट नहीं करते थे, वो सीधा ब्रेड खाते थे, चाय पीते थे, चाय सारे जर्म्स वैसे ही किल कर देगी गरम गरम। तो इस तरीके से वो अपने बचपन को याद कर रहे हैं, ठीक है। फिर वो आगे हमें बताते हैं कि बेकर्स जो है, कोई भी फेस्टिवल हो, कोई शादी हो, कोई क्रिसमस हो, न्यू ईयर हो, कोई भी फेस्टिवल हो, वो भी बेकर की बेकरी के बिना अधूरा है। शादियों में जो है स्वीट ब्रेड बोल जो है वो बहुत मैंडेटरी होती थी कि भाई शादी है तो ये तो होना ही चाहिए स्वीट के अंदर। तो इसलिए बेकर जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कि कोई भी गाँव है तो वहाँ बेकरी ज़रूर होनी चाहिए, बेकर ज़रूर होना चाहिए। जब बेटी की एंगेजमेंट होती थी तो मदर्स की ड्यूटी होती थी कि वो सैंडविच बनाएंगे, तो सैंडविच की ब्रेड बेकर लेकर आते थे। क्रिसमस पे, बाकी फेस्टिवल्स पे केक बनता था, बोलेनाज नाम की एक मिठाई बनती थी, वो भी बेकर बनाते थे। तो देयरफॉर बेकर का प्रेजेंस गोवा के विलेज में बहुत इंपॉर्टेंट था और अब भी है, ठीक है। फिर वो हमें बताते हैं बेकर के कपड़ों के बारे में कि बेकर जो है कैसे कपड़े पहन कर आते थे। तो बेकर को क्या बोलते हैं गोवा लैंग्वेज के अंदर, मतलब कि वहाँ अभी तो वो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताना आप। मैंने बताया था आपको अभी, कई बार हम ना अभी ऐसा लगता है कि हाँ याद है, बाद में भूल जाते हैं, एग्जाम में यही क्वेश्चन बन के आ जाते हैं। तो बताना कमेंट सेक्शन में बेकर्स को क्या बोलते हैं गोवा में। अब देख जान लो आप जो बेकर्स हैं वो कैसे ड्रेसअप करके आते थे। तो ऑथर बताते हैं वैसे बेकर्स की एक पेक्यूलियर ड्रेस होती है, यानी कि पोर्चुगीज़ के ज़माने में भी और वैसे भी बेकर्स की एक पेक्यूलियर ड्रेस होती है, उसको कहते हैं कबाई। क्या कहते हैं उसको? कबाई। अब ये ड्रेस में क्या होता था, ये एक सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक होती थी नीज तक, यानी कि नीज तक ये एक फ्रॉक टाइप होती थी। बट जब ऑथर छोटे थे तो बेकर्स ने अपना ड्रेसअप थोड़ा चेंज कर लिया था। वो फ्रॉक पहनने की जगह बेकर्स क्या पहनने लग गए थे, एक ट्राउज़र पहनने लग गए थे जो जीन्स से तो छोटी थी और निक्कर से थोड़ी सी लंबी थी। तो मतलब कि वो कैपरी पहनकर आया करते थे जितने भी बेकर्स होते थे, और ऊपर पहन लिया करते थे वाइट कलर की एक शर्ट, जैसे कि आप यहाँ इस फोटो में देख सकते हो। तो ऑथर बताते हैं अगर आज के ज़माने में अगर मैं प्रेजेंटली बात करूँ, जब भी हम किसी को देखते हैं ना कि उसने जो है वो कैपरी पहन रखी है, तो हम बोलते हैं he is dress like a pedder. Pedder मतलब बेकर, जो मैंने आपसे अभी पूछा था कि कॉमेंट करके बताओ, ठीक है। तो ये बेकर की जो पेक्यूलियर ड्रेस है कबाई, ये भी याद रखना, ये भी वन मार्कर है। यहीं से सारे एमसीक्यू आपके प्रिपेयर हो जाएंगे अगर बस एक बार आप दस मिनट चैप्टर की वीडियो को अच्छे से समझ लो। अब आपको ये पता चल गया बेकर कब आते थे, बेकर के कितना इंपॉर्टेंस थी, फेस्टिवल हो रोज़ सुबह भी बेकर आते थे। तो अब हमें ऑथर बताते हैं भाई बेकर का बिजनेस कैसा चलता था। तो वो कहते हैं भाई बेकर ना काफ़ी अच्छा खासा कमा लेते थे। हमारे यहाँ जितने भी बेकर्स थे अच्छे खासा कमाई थी इनकी, और ये देख के हमें पता चल जाता था that they are well to do and they are happy in their life. कैसे, वो अभी बताती हूँ आपको। तो पहले वो बताते हैं बेकर पैसे लेने कब आते थे। वो कहते हैं कि एंड ऑफ द मंथ में रोज़ सुबह बेकर ब्रेड बेचने आते तो रोज़ नहीं कि भाई रोज़ पैसे दे दो डेली बेसिस पे, नहीं, बेकर महीने के आखिरी दिन पे पैसे लिया करते थे। बेकर्स का जो हिसाब होता था वो घर में किचन की वॉल पे पेंसिल से कर दिया जाता था, जैसे हम कई बार जो है मिल्क का हिसाब लिख लेते हैं, ठीक है। तो और वो जो है वो कहते हैं बेकिंग का प्रोफेशन बहुत प्रॉफिटेबल था उस ज़माने में, क्योंकि जो है बेकर को वो कहते हैं कि दो तरीके से मैं बता सकता हूँ आपको कि प्रोफेशन प्रॉफिटेबल था। एक तो ऑब्वियसली इतनी ज़्यादा ब्रेड्स बिकती थी तो प्रॉफिटेबल तो हो गई। दूसरा वो कहते हैं कि भाई बेकर और उनकी फैमिली होती थी, उनके जो सर्वेंट हो गए, हर कोई ना हमेशा खुश रहता था। भाई आपको अगर कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो आप खुश थोड़ी रहोगे। बेकर्स हमेशा खुश केयर फ्री रहते थे। और साथ ही के साथ में जिस भी बेकर को देखते थे तो वो जैक फ्रूट जैसे थे, जैक फ्रूट लाइक अपीयरेंस के थे, मतलब कि बहुत प्लम्प फिजिक के थे, मोटे ताज़े होते थे सारे बेकर। तो भाई अब वो कहते हैं ना खाते पीते खानदान के हैं मोट इस तरीके से, तो वो कह रहे हैं उनको देख के पता चल जाता था that they are well to do. तो आप कहते हैं वो कि बेकिंग का प्रोफेशन बहुत सही था। और ऑथर बेकिंग का प्रोफेशन को प्रॉफिटेबल होने का दो रीज़न बताते हैं, एक बेकर्स हैप्पी रहते थे, दूसरे उनकी फिजिक बड़ी अच्छी खासी थी, ठीक है।
अब जो है वो कहते हैं अगर आज के ज़माने में भी किसी की jackfruit like physical appearance होती है, now what is jackfruit like physical appearance, वो किसी को बेसिकली बहुत हेल्दी कहना चाह रहे हैं कि अगर कोई मोटा ताज़ा सा होता है तो उसको भी हम बेकर से कंपेयर कर देते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में आ सकता है भाई ये jackfruit like physical appearance मतलब यानी कि अगर कोई बहुत हेल्दी सा है ना, गोलू मोलू सा, तो उसको भी आज के ज़माने में बेकर कह दिया करता है। और ऑथर बताते हैं कि बेकर प्रॉफिटेबल इसलिए थे क्योंकि एक तो खुश रहते थे, ऊपर से इतने गोलू मोलू से, तो यानी कि इनका अच्छा खासा बिजनेस था। यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। देखो कितना स्वीट सा और क्या दस पंद्रह, अ, मतलब कि आप समझो कि कितना आसानी से हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे ही हमारे सारे इंग्लिश के चैप्टर्स है, दस पंद्रह मिनट में हर चैप्टर वाइंड अप हो जाता है। तो ये रहा आपका first chapter Glimpses of India का first part, a baker from Goa. तो अभी इस वीडियो को एंड करते हैं। अब मैं पढ़ाऊंगी आपको नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा कूर्ग, ठीक है। अभी इस चैप्टर के आपको वर्ड मीनिंग्स देखने, वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ से जाके आप इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ सकते हो, ठीक है।
इंपॉर्टेंट
और अगर नोट्स चेक करने हैं, इंपॉर्टेंट समरी चेक करनी है, क्वेश्चन आंसर चेक करें, स्टडी मटेरियल चेक करना है, इंग्लिश का ही नहीं एस एस टी और, और भी बाकी सब्जेक्ट्स का क्लास टेंथ का, तो यहाँ मेरी I D given है, इंस्टाग्राम I D starting में भी दिखाई थी मैंने आपको, वहाँ से जाके आप स्टडी मटेरियल एक्सेस कर सकते हो। तो with this bye bye, take care, best of luck. अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा कूर्ग। तो ये जो चैप्टर है ये Glimpses of India का पार्ट टू कूर्ग है और बेकर फ्रॉम गोवा हम लोग पढ़ चुके हैं, नहीं पढ़े तो वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ठीक है।
अब हम
अपना चैप्टर कूर्ग, तो कूर्ग जो एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। अगर आप कभी यहाँ ट्रिप के लिए जाओगे तो आपको खुद देख के पता चल जाएगा कि भाई ये कितनी ब्यूटीफुल जगह है, ठीक है। तो कूर्ग क्या है, कूर्ग कहाँ पे लोकेटेड है पहले ये जानते हैं कहाँ पे कूर्ग। कूर्ग कर्नाटका में है and it lies between the towns of Mysore and Mangalore. Mangalore और मैसूर के बीच में ये कूर्ग है और ये इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल है कूर्ग कि ऐसा भी कहा जाता है कि भाई ऐसा लगता है अगर कोई यहाँ जाता है तो उन्हें ऐसा लगता है कि ये तो हेवन से ड्रिफ्ट अपार्ट होके अर्थ पे आया, यानी कि ऐसा है कि जैसे कि स्वर्ग से कोई टुकड़ा जो है यहाँ ज़मीन पर आ गया हो, इतना सुंदर है कूर्ग। क्या सुंदरता है कूर्ग की, अ, कि वहाँ पे बहुत सुंदर वाइल्ड लाइफ है, इतनी अच्छी हिल्स हैं वहाँ पे, रिवर भी बहती है, बहुत सुंदर फ्लोरा और फौना है कूर्ग का, ठीक है। और कूर्ग में कौन लोग रहते हैं? कूर्ग में बेसिकली मार्शियल मैन रहते हैं। मार्शियल मैन मतलब जो those who are associated with war, ठीक है, सोल्जर्स, वॉर, इस टाइप के लोग बहुत सारे रहते हैं, बहुत करेजियस, बहुत ही जो है ब्रेव पीपल हैं कूर्ग के, एंड बहुत ही ब्यूटीफुल वुमेन है, यानी कि बहुत सुंदर होती है कूर्ग की वुमेन, ठीक है। और साथ ही के साथ वाइल्ड क्रीचर्स, अब जैसे कि वहाँ पे बहुत हरियाली है, बहुत पेड़ है, पहाड़ है, तो वहाँ पे और रिवर भी है, तो बहुत सारे टाइप के एनिमल्स भी हैं कूर्ग के अंदर। बट जो कूर्ग है गाइस वो एक रेन फॉरेस्ट एरिया में आता है, ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट एरिया कूर्ग का वो रेन फॉरेस्ट में आता है। तो कूर्ग में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, यानी कि हर समय ही बारिश होती रहती है, टूरिस्ट तो जा ही नहीं सकते एक्सेप्ट कुछ महीने। तो वो कौन से महीने हैं जिसमें कूर्ग जो है विजिटर्स जा सकते हैं? वो होता है सितंबर से लेके मार्च तक का। तो सितंबर से मार्च तक अगर किसी को ट्रिप प्लान करना हो कूर्ग का, तो that is between September to March. उस समय पे बारिश जो है वो इतनी नहीं होती है। और पूरा माहौल कैसा होता है कूर्ग का, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे स्पाइसेस के गार्डन्स हैं, बहुत सारे कॉफ़ी एस्टेट्स हैं, तो माहौल में अगर आप वहाँ जाओगे तो हवा में कॉफ़ी की खुशबू आती है।
कूर्ग की एक और स्पेशलिटी है कि वहाँ पे ब्रिटिशर्स के बहुत बड़े बड़े बंगलोज बने हुए हैं और उनको ऊपर ढक रखा है पेड़ों ने, यानी कि वो दिखते नहीं है, पेड़ों से ढके हुए हैं, बहुत बड़े बड़े पेड़ों से। और वहाँ उन बंगलोज के बाहर कॉफ़ी प्लांटेशन हो रही होती है और हर जगह कॉफ़ी की खुशबू आती है। तो इमेजिन करो कि ये कितनी सुंदर जगह है कूर्ग, ठीक है। अब कूर्ग के लोगों के बारे में बात करते हैं तो देयर आर टू थिंग्स जो कूर्ग के लोगों के बारे में कहा जाती है, उनकी हिस्ट्री के बारे में। एक कहा जाता है कि जो कूर्ग के रहने वाले लोग हैं, कुछ लोग कहते हैं कि वो अलेक्जेंडर के डिसेंडेंट्स है, वो ग्रीक डिसेंडेंट्स है, जो ग्रीक लोग होते हैं ना उनके डिसेंडेंट्स है। क्यों है अभी बताती हूँ। और दूसरे कुछ मान्यताएं हैं जो कहते हैं कि ये जो कूर्ग के लोग हैं ये अरेबिक डिसेंडेंट है। अब अरेबिक क्यों है और ग्रीक क्यों है ये समझते हैं। तो इस पर एग्जाम में डायरेक्ट इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि क्यों कूर्ग के लोगों को ग्रीक से कनेक्ट करा जाता है और अरेबिक लोगों से कनेक्ट करा जाता है। तो अगर ग्रीक की मैं आपको बात बताऊँ तो इसलिए किया जाता है क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जब अलेक्जेंडर की आर्मी जो है वापस चली गई थी तो अलेक्जेंडर की आर्मी का एक टुकड़ा जो है वो यहाँ नीचे जो कर्नाटका की ये जगह है कूर्ग में यहाँ रह जाते हैं और वो लोग वापस नहीं जाते। जब वो यहीं रहते हैं तो यहीं के लोकल मैन वुमेन से आपस में वो लोग जो है उनकी शादी हो जाती है और आगे इसी तरीके से उनका जो है आगे ऐसी जनरेशन बढ़ती चली गई और इसलिए कहा जाता है वो ग्रीक डिसेंडेंट है। इसका प्रूफ क्या है कि हाँ भाई वो ग्रीक डिसेंडेंट है और ऐसे अलेक्जेंडर के आर्मी के लोग जो है वहीं से आगे ये ऐसे चला होगा। तो उसका प्रूफ ये कहा जाता है कि जो इनके मैरिटल जो है राइट्स होते हैं, जैसे कि शादी के समय पे जो ट्रेडिशंस फॉलो करे जाते हैं वो हिंदू मेन स्ट्रीम से थोड़ी सी डिफरेंट है। यानी कि हमारी अलग अलग ट्रेडिशंस होते हैं ना जिनको हम फॉलो करते हैं, अलग अलग हमारी प्रथा होती है जिन्हें हम फॉलो करते हैं, तो वो थोड़ा सा हमारे हिंदू मेन स्ट्रीम से अलग है। जब इनकी मैरिजेस के टाइम पे जो जो ट्रेडिशंस फॉलो करे जाते हैं तो उसको देख के कहा जाता है कि हाँ शायद ये लोग ग्रीक डिसेंडेंट है। तो ये पहले ग्रीक वाली समझ में आ गई, सिंपल, यहाँ नोट्स बने हुए पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा, इन्हें अरेबिक डिसेंडेंट क्यों कहा जाता है, वो इनके पहनावे की वजह से कहा जाता है। क्यों? क्योंकि आप ये देखो, ये कूर्जी मैन की फ़ोटो है। इन्होंने जो ये जो कमर पे एक बेल्ट बांध रखी है, इस बेल्ट को जो है ये एम्ब्रॉयडरी कर रखी होती है इसके ऊपर, और इस बेल्ट का एक स्पेशल कुपिया, क्या नाम है इसका, कुपिया।
नाम।
जल्दी से बताओ इस बेल्ट का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करता है। वहाँ वो बेकर की ड्रेस का नाम और यहाँ इनकी बेल्ट का नाम, ठीक है। तो इनकी जो ये बेल्ट है इसका नाम है कुपिया, और ये रिजेंबल करती है कुफिया से जो अरब्स और कर्डिश पीपल पहनते हैं। ना जो अरेबिक लोग होते हैं और जो कर्डिश लोग होते हैं उनकी भी ट्रेडिशनल ड्रेस में वो भी ऐसे जो कमर पे है एक बेल्ट बांधते थे एम्ब्रॉयडरी वाली, उनकी इस बेल्ट को कुफिया बोला जाता है। और जो ये कुर्ज के लोग हैं वो भी इसी से मिलती जुलती सी एक बेल्ट पहनते हैं और इनके यहाँ इसको कुपिया बोला जाता है। तो इसलिए ऐसा कहा जाता है कि शायद ये अरेबिक डिसेंडेंट हो, ठीक है। तो ये दो बातें हैं हिस्टोरिकली कि ये ग्रीक डिसेंडेंट है या फिर ये कौन है, या फिर ये है हमारे ये अरेबिक डिसेंडेंट के है। तो यहाँ तक आपका ये चैप्टर में इतनी बात बताई है। अब आगे हमें कूर्ग के लोगों के बारे में बता रखा है कि जो कूर्ग के लोग हैं बहुत ही ज़्यादा ब्रेव हैं। इनफैक्ट कूर्ग का जो रेजिमेंट है वो one of the most decorated है। डेकोरेटेड मतलब बहुत सारे मेडल्स एंड अवार्ड्स गए हैं कूर्ग रेजिमेंट को। इनफैक्ट हमारे इंडिया के आर्मी के जो फर्स्ट जनरल थे वो भी जो है कौन थे, वो भी जनरल करियप्पा नाम है उनका, और वो भी कूर्ची थे। तो यानी कि सोचो आप, इंडियन आर्मी के फर्स्ट जनरल भी कूर्ग के थे, उनका नाम क्या था, जनरल करियप्पा, ठीक है। और साथ ही के साथ में कूर्ग के लोगों का इतना ब्रेव होना, ऑनेस्ट होना और बहुत ही ज़्यादा मार्शल होने का एक प्रूफ क्या है कि यहाँ पे लोगों को फायर आर्म यानी कि बंदूकें रखने की परमिशन है विदाउट लाइसेंस। तो जस्ट इमेजिन, ऐसा कहीं भी नहीं है हमारे पूरी कंट्री में, अगर कूर्ग के लोगों को ये अलाउड है तो कितने रिस्पॉन्सिबल होंगे, कितने ब्रेव होंगे, ठीक है। और अगर कोई भी कूर्ग जाता है, जैसे विजिटर्स भी जाते हैं, लोग जब कूर्ग जाते हैं तो वहाँ पे जो लोग हैं वो हॉस्पिटैलिटी भी उनकी बहुत अच्छी है, यानी कि मेहमान नवाजी वहाँ पे टूरिस्ट की वो बहुत अच्छे से करते हैं, अपने बारे में बताते हैं, अपने घरों में भी लेकर जाते हैं, घर दिखाते हैं अपना, अपने बड़े बुज़ुर्गों की जो वैलर की टेल्स है ना, ब्रेवरी की टेल्स है, क्योंकि कूर्ग के लोग ब्रेवरी के लिए बहुत फेमस है, वो सब बातें उनको बताते हैं। ऐसा नहीं कि उनको ट्रीट अच्छे से नहीं करते, बहुत अच्छे से हॉस्पिटैलिटी आपको मिलेगी अगर आप कूर्ग जो है वो विजिट करेंगे। इवन आज के समय पे भी आप ये लाइन याद रखना कि कोदावूस को ना, what is meaning of Kodavus, अभी मैं कूर्ग कूर्ग कह रही हूँ तो कहीं देखो कूर्ग को ना कोदागू भी बोला जाता है, कोदागू, तो इसलिए कोदागू के रहने वाले लोगों को कोदावूस कह दिया जाता है, ठीक है। अब आते हैं हम वापस कूर्ग के लैंडस्केप के ऊपर। तो जो कूर्ग है वहाँ पे बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स हैं और बर्ड्स हैं। कूर्ग के अंदर एक रिवर बहती है, रिवर कावेरी, और उसको पानी मिलता है वहीं कूर्ग के फॉरेस्ट से और पहाड़ों से वहाँ पे पानी आ जाता है। उस रिवर के अंदर एक बहुत ही बड़ी सी मछली रहती है, महासीर नाम की मछली, फ्रेश वाटर मछली होती है ये। और इस मछली को खाने के लिए अगर आप वहाँ जाओगे तो आपको किंगफिशर दिखेगी। कई बार आपने डिस्कवरी पे कहीं बड़ी डॉक्यूमेंट्रीज में देखा होगा कि किस तरीके से जो चिड़िया होती है वो डाइव मार के जो है मछली को हंट करती है। तो वो चीज़ यहाँ कूर्ग में देखने को मिलती है कि किंगफिशर बर्ड जो है डाइव मार के ये महासीर बर्ड को खाती है। और बहुत सारे स्क्विरल, लंगूर, ये सब जानवर तो आपको दिख ही जाएंगे। और ये बहुत शैतानी कर रहे होते हैं वहाँ पे, छोटे छोटे फ्रूट्स लेके उनको पानी में फेंकते हैं रिपल इफेक्ट देखने के लिए। जैसे आप कुछ पत्थर पानी में डालो तो वो इफेक्ट दिखता है ना, तो ये बंदर और ये गिलहरियाँ ये सब ये करते रहते हैं वहाँ पे, ठीक है। और वहाँ रिवर के अंदर अगर आप जाओगे तो आपको वहाँ एनिमल्स में एलिफेंट भी दिखेगा जो नहा रहे होते हैं अपने, जो उनके ओनर्स होते हैं ना मेहाउट्स, वो उनको नहला रहे होते हैं। तो इतना ब्यूटीफुल आपको फ्लोरा एंड फौना भी कूर्ग में दिखता है। ब्यूटीफुल है कूर्ग। अब साथ ही के साथ में कूर्ग में जो टूरिस्ट हैं उनके लिए बहुत सारे एडवेंचर स्पोर्ट्स भी हुआ करते हैं, जैसे कि रिवर राफ्टिंग हो गया, कैनोइंग हो गया, रॉक क्लाइंबिंग हो गया, और बहुत सारे ट्रैकिंग के एरियाज भी बने हुए हैं जहाँ पे लोग ट्रैक कर सकते हैं। कूर्ग में एक पहाड़ी है जिसे कहते हैं ब्रह्मगिरी हिल्स। अगर वहाँ पे आप ट्रैक करके जाएंगे तो वहाँ से पूरे कूर्ग का पेनोरामिक व्यू मिलता है। पेनोरामिक व्यू मतलब कि पूरा ऊपर पहाड़ी से पूरे नीचे जितना भी कूर्ग है उसका जो है व्यू मिलता है। जैसे कि अगर आप पहाड़ी हिल स्टेशन में जाओगे तो नीचे का जो प्लेन वाले टाउन्स होते हैं वो दिखाई देते हैं, तो प्रॉपर वो वहाँ से दिखाई देता है। एक और प्लस पॉइंट और बोनस है कूर्ग में, वो ये है कि देखो जो कूर्ग है वहाँ से ना एक रोप ब्रिज निकल के जाता है और उस रोप ब्रिज को अगर आप पार करके जाओगे तो वहाँ पे एक आइलैंड आता है जिसका नाम, तो एक आइलैंड, एक रोप ब्रिज जाता है और अगर उसको पार करके जाओगे तो एक आइलैंड आता है 64 एकड़ का जिसका नाम है निसर्गधामा और वहाँ पे है इंडिया की one of the largest Tibetan settlement. तो अगर आप वहाँ जाओगे तो आपको वहाँ पे जो है ये जगह मिलेगी निसर्गधामा। वहाँ पे जो है वो it's near the Bylakuppe, basically यहाँ पे एक मॉनेस्ट्री है, तिबेटियन बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री है। अगर आप वहाँ जाओगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारे बुद्धिस्ट मॉन्क दिखेंगे अपने रेड और येलो पूरे अटायर के अंदर, और वहाँ पे जाके आप मेडिटेशन कर सकते हो एंड आप स्पिरिचुअलिज्म को भी जो है वहाँ पे जाके वहाँ मेडिटेट कर सकते हो and you can feel very happy there. आप मेडिटेशन कर सकते हो, आप रिलीव कर सकते हो अपने स्ट्रेस को, you will feel spiritual, ठीक है। तो इतना कुछ है कूर्ग में और इतना ब्यूटीफुल है कूर्ग। अब कूर्ग जाने का रास्ता मैं एक बार आपको बता देती हूँ क्योंकि ये हमें स्टार्टिंग में बता रखा है, स्टार्टिंग वाले बॉक्स में इस चैप्टर के। तो कूर्ग आप बाय रोड भी जा सकते हो, बाय रेल भी जा सकते हो, एयरपोर्ट के थ्रू भी जा सकते हो, यानी कि आप बैंगलोर तक जो है एयरपोर्ट तक जाए और फिर वहाँ से जो है आप अपना बाय रोड कूर्ग जाओ जो 250 से 260 किलोमीटर तक है, ठीक है। तो इस तरीके से कूर्ग जो है जा सकते हैं। तो ये एक तरीके से ये जो चैप्टर है ना, ये हमें बताया जा रहा है, जैसे हम कोई व्लॉग्स देखते हैं ना कि अच्छा भाई हिल स्टेशन पे जाना है तो ऐसे जाएंगे एंड ये इतनी ब्यूटीफुल जगह है, तो भाई ये इसी टाइप का आप ये चैप्टर समझो। यहाँ आपको कूर्ग की खूबसूरती बताई गई है सो that आप उसे जान पाओ बहुत अच्छे तरीके से। तो I hope जो है आपको ये चैप्टर बहुत पसंद आया होगा। अभी जो है ये चैप्टर के अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने की भाई इससे कैसे क्वेश्चन बन के आ सकते हैं, तो उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट के अंदर आप देखो मैंने इस चैप्टर के बेस क्वेश्चन कंप्लीट करा दिया। अगर ये क्वेश्चन कर लिए कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है, एग्जाम के लिए वो बहुत है, ठीक है। तो आप उन क्वेश्चन को पढ़ लेना और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक करने अगर रिटर्न में या फिर नोट्स चाहिए या समरी चाहिए चैप्टर की, एनसीईआरटी बैक क्वेश्चन चाहिए, तो उसके लिए मैंने Instagram ID, Instagram ID link आपको जो है स्क्रीन पर स्टार्टिंग में देखा होगा, वहाँ से जाके आप नोट्स एक्सेस कर सकते हो। सिर्फ इंग्लिश नहीं, एसएसटी के भी नोट्स वहाँ पे गिवन है। तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care and best of luck. अब हम पढ़ेंगे अपना next chapter tea from Assam.
A tea from
Assam ये चैप्टर जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, हम इसके बारे में असम के बारे में जानने वाले हैं और जानेंगे दो फ्रेंड्स के थ्रू, ठीक है। दो बच्चे हैं जो दिल्ली में बोर्डिंग स्कूल में पढ़ते हैं, उनमें से एक बच्चा जो है वो असम का रहने वाला है। कौन है वो? एक है राजवीर, दूसरा है प्रांजल, ठीक है। तो जो प्रांजल है उसके फादर जो है वो असम का ही रहने वाला है और जो प्रांजल जो है उसके फादर का एक टी एस्टेट में वो मैनेजर है, ठीक है। यानी कि असम में टी एस्टेट्स होती है ना, तो वहाँ पे प्रांजल के फादर मैनेजर है। तो प्रांजल ने बोला भाई राजवीर को कि राजवीर भाई तू भी चल समर वेकेशन में मेरे साथ और मैं तुझे असम घुमा के लाऊंगा। तो अब दोनों बच्चे जो है ट्रेन में बैठे हुए हैं और जो है दोनों जा रहे हैं असम, क्योंकि जो है वो अपने फ्रेंड के साथ समर वेकेशन में उसके घर रहने जा रहा है। तो राजवीर जो है असम का नहीं है, प्रांजल असम का पला बड़ा है, तो उसका जो है एक व्यू पॉइंट अलग होगा ट्रेन में वहाँ रास्ते में जाते हुए, और राजवीर जब अब पहली बार असम जा रहा है तो वो देख के बिल्कुल उसका व्यू पॉइंट अलग होने वाला है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अपने चैप्टर को। तो राजवीर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था असम जाने के लिए, और जैसे ही वो जा रहे होते हैं तो एक जगह पे उनकी ना ट्रेन रुक जाती है। तो जब उनकी ट्रेन रुकती है तो ट्रेन के अंदर उन्हें आवाज़ आती है चाय गरम चाय गरम, यानी कि एक वेंडर जो होते हैं वो चाय बेचने के लिए आए होते हैं, वो चाय बेचने के लिए आए होते हैं।
जो होते हैं ठीक है।
तो वो लोग भी दो कप चाय ले लेते हैं और इनफैक्ट उनके ट्रेन के कंपार्टमेंट में जो भी इंसान था वो सब चाय पी रहे थे। तो वो चाय पीता हुआ देख के जो राजवीर है ना वो प्रांजल अपने दोस्त को बताता है, भाई तुझे पता है पूरी दुनिया में ना एक दिन में 80 करोड़ कप जो टी के है ना वो कंज्यूम कर लिए जाते हैं, यानी कि मतलब एक दिन में ही 80 करोड़ कप जो है टी अगर हम पूरे वर्ल्ड का निकालेंगे तो आ जाएगा कि लोग इतना ज़्यादा ऑल ओवर द वर्ल्ड सिर्फ इंडिया में ही नहीं टी को इतना पसंद करते हैं। तो जैसे ही प्रांजल जो है सुनता है इस बात को कि भाई 80 करोड़ कप एक दिन के अंदर, तो वो होता है वो सही में भैया बड़ी हैरानी की बात है ये तो। और फिर वापस से डिटेक्टिव नॉवल पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि वो ट्रेन में जाते हुए रास्ते में भाई फ़ोन वोन नहीं चला रहा था, वो डिटेक्टिव नॉवल पढ़ रहा था। अभी जो हमारा दोस्त राजवीर है वो भी डिटेक्टिव नॉवल का बहुत बड़ा फ़ैन है, बट आज उसको डिटेक्टिव नॉवल में कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि आज उसे बाहर जो ब्यूटीफुल सीनरीज दिख रही हैं असम जाने के रास्ते की, उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट है, वो ज़्यादा ब्यूटीफुल है और उसका पूरा का पूरा आँखें जो है वो हटा ही नहीं पा रहा है उस सुंदर से व्यू से। तो वो खिड़की के बाहर देख रहा होता है और देखता है कि किस तरीके से वहाँ पे पूरा का पूरा जो है सुंदर सुंदर ऐसे हिल्स वाले एरिया आ रहा था, उन पे जो है पूरे बुशेस थी टी की, पीछे पेड़ थे और दूर से उसे दिखाई दे रहा था कि वहाँ पे जो ना डॉल लाइक स्ट्रक्चर्स थे, यानी कि जो वो टी का प्लकर्स होते हैं ना वो पीछे उनके बास्केट लगी होती है, वो उसमें पीछे टी डाल रहे कि पत्तियों को तोड़ तोड़ के डाल रहे थे। और पास में उसको एक वो भी दिखती है, चिमनी सी दिखती है पुरानी सी, उसके अंदर से स्टीम निकल रही होती है जहाँ पे टी सब कुछ जो है वो प्रोसेस हो रही होगी। फिर वो थोड़ा सा आगे जाते हैं तो उसको एक टी गार्डन दिखता है और जो राजवीर है वो चिल्ला के बोलता है ओह टी गार्डन, ऐसे करके वो बोलता है। तो प्रांजल कहता है कि हाँ हाँ, मतलब कि राजवीर तो बहुत खुश हो जाता है उस टी गार्डन को देख के, बट प्रांजल बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं होता है। वो इसलिए नहीं होता है गाइस क्योंकि वो तो वहीं पे पला पड़ा है ना, तो उसको कुछ देख के एक्साइटमेंट नहीं होती है। राजवीर पहली बार देखता है उस रास्ते को तो वो बहुत एक्साइटेड होता है और कहता है भाई देख जरा, तो वो कहता है भाई अभी तो ना असम स्टार्ट ही हुआ है, अब यहाँ पे इतने टी एस्टेट और टी गार्डन आएंगे कि तुम पूरी लाइफ टाइम देखते रहो, क्योंकि इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड की लार्जेस्ट टी सेटलमेंट है कहाँ पे जो है असम के अंदर, यानी कि सबसे ज़्यादा टी असम में उगाई जाती है। तो वो कहता है भाई तुम्हें बहुत सारे दिखेंगी। और फिर जो है हमारा राजवीर जो है कुछ फैक्ट्स पढ़ के आया है टी के बारे में। राजवीर काफ़ी एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट है आप कह सकते हो। अब वो वहाँ घूमने जा रहा है तो ऐसे नहीं कि बस आसाम चला जाए, वो टी पे पूरी रिसर्च करके आया है। तो वो प्रांजल को बताता है भाई तुझे पता है टी से रिलेटेड ना बहुत सारे लेजेंड्स हैं। अब भाई प्रांजल डिटेक्टिव नॉवेल्स का फ़ैन कहता है अच्छा लेजेंड, लेजेंड है भाई बता जरा क्या लेजेंड्स है।
तो वो पहला लेजेंड बताता है राजवीर। राजवीर कहता है एक लेजेंड ये है कि जो टी है शायद जो है वो चाइनीज़ ओरिजिन की है। टी के ओरिजिन के बारे में ओरिजिनली किसी को पता ही नहीं है कि टी ओरिजिनेट कहाँ से हुई थी। काफ़ी कहावतें है कि यहाँ हुई होगी, यहाँ हुई होगी। तो पहला तो है वो एक चाइनीज़ लेजेंड है। तो चलो मैं आपको पहले चाइनीज़ वाला लेजेंड बताती हूँ about the discovery of tea. तो चाइनीज़ लेजेंड ये कहता है कि एक चाइनीज़ रूलर थे, वो हमेशा ना पानी को उबाल के पिया करते थे। तो एक बार क्या हुआ, गलती से कुछ पत्तियाँ उनकी पानी उबले में गिर गई और जब उन्होंने उसे पिया तो बहुत अच्छा टेस्ट आया। तो वो पत्तियाँ किसकी थी? वो चाय पत्ती थी, यानी कि चाय की पत्तियाँ थी, टी की लीव्स थी। इसलिए जो है उस दिन से जो है शुरुआत हो गई टी बना के उबाल के टी की पत्तियों को पानी में पीने की। और चाइनीज़ ओरिजिन से है टी, एक ये कहावत है, लेजेंड है। दूसरा वो पूछता है, अच्छा भाई दूसरा बता। अब राजवीर तो बता रहा है ना स्टोरी, प्रांजल को अब आ गया, अच्छा भाई दूसरा वाला बताइए, उसको अब इंटरेस्ट आ रहा है, ठीक है। वो कहता है दूसरा एक इंडियन लेजेंड है, इसमें कहा जाता है कि एक बुद्धिस्ट एस्केटिक थे, एक तपस्वी थे बुद्धिस्ट, वो जो है मेडिटेशन करते थे, तपस्या करते थे। तो उस समय पे जो है उनका नाम क्या था, बोधि धर्मा। तो क्या होता था, उनको नींद आती थी, तो नींद ना आने के लिए उन्होंने क्या करा, एक दिन अपनी जो आईलिड्स है, जो पलकें होती हैं आँखें, उसको कट कर दिया। और उन्होंने जब अपनी पलकों को कट करा, आईलिड्स को कट करा, तो उसमें से निकले दस टी के पौधे, दस चाय पत्ती के पौधे निकलते हैं। और जब उन पौधों की पत्तियों को पानी में उबाल के पिया जाता है तो उससे आपकी बैनिश होती है स्लीप, यानी कि नींद नहीं आएगी। तो अगर पढ़ते समय नींद आती है तो चाय ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो उससे नींद नहीं आती है। तो उसके ये कहा जाता है, ये एक इंडियन लेजेंड है कि अच्छा डिस्कवरी ऑफ टी इंडिया से इस तरीके से हुई है, ठीक है। अब एक और चीज़ वो बताता है कि जो चाइना है वहाँ पे भी टी बहुत ज़्यादा पी जाती है। और इनफैक्ट ये जो वर्ड है ना चाय, चीनी, ये चाइनीज़ ओरिजिन के है। और चाइना से जो चाय पीने का ये जो चलन है वो यूरोप गया और फिर एशिया में आया। और यूरोप की अगर हम बात करें तो वहाँ पहले ज़माने ना, पुराने ज़माने में एक सेंचुरी बताई है उसने, कौन सी सेंचुरी में। अब ये आपका होमवर्क है इस चैप्टर में से आप मुझे बताओगे, जो अभी प्रांत जो, जो राजवीर जो है बताता है। राजवीर बताता है कि यूरोप में ना डैश सेंचुरी में टी को ना मोर एज अ मेडिसिन पिया जाता था देन अ बेवरेज। मेडिसिन मतलब कि दवाई की तरह, कावे की तरह टी को ज़्यादा पिया जाता था रादर देन बेवरेज। अभी हम बेवरेज की तरह, रिफ्रेशमेंट की तरह टी को पीते हैं, भाई शाम को बिस्किट लेकर आओ भैया, समोसे लाओ और चाय पियेंगे, पकोड़े बनाओ चाय पियेंगे, बेवरेज की तरह हम टी को पीते हैं। बट वो कहता है कि यूरोप में एक पर्टिकुलर सेंचुरी तक टी को ज़्यादा ना दवाई की तरह की गला ख़राब है, ज़ुकाम है तो टी पी जाती थी, ठीक है। अब वो कौन सी सेंचुरी है ये होमवर्क में आप मुझे कमेंट में बताओगे, ठीक है, सो that मुझे पता चले मेरे भाई बहन चैप्टर समझ भी नहीं और कभी कभी एनसीईआरटी से रीड भी कर रहे हैं, ठीक है। तो जो है विद दिस ये आपको मुझे बताना है। तो इतनी सारी बातें जब टी की जो है वो बताने लगता है हमारा दोस्त राजवीर अपने दोस्त प्रांजल को, तो वो कहीं ना कहीं वो भी इंटरेस्टेड हो जाता है। फिर इतने में ही गाइज उनका जो स्टेशन है ना मारियाना जंक्शन आ जाता है और उनकी ट्रेन रुक जाती है। अभी वहाँ पे जो है प्रांजल के मम्मी पापा उन्हें रिसीव करने के लिए आते हैं, वो लगेज लेके उतरते हैं and then they move towards the ढेकीबारी टी एस्टेट। जो ढेकीबारी टी एस्टेट है इसके ही मैनेजर है प्रांजल के पापा। तो वो गाड़ी में बैठ के जाते हैं। रास्ते में पहले एक कैटल के ब्रिज को ये पार करते हैं, काफ़ी देर में जो है वो इस एस्टेट में एंटर करते हैं। जब वो एस्टेट में एंटर करते हैं तो भी एक ग्रेवल की रोड आती है, यानी कि पथरीली रोड आती है, और उसके दोनों तरफ टी बुशेस के गार्डन थे और वहाँ पे काम चल रहा था। वहाँ पे वो जो, जो वर्कर्स थे उन्होंने एप्रन्स पहन रखे थे, पीछे बास्केट लगा के वो टी प्लग करके जो है वो उसमें जो है पूरी प्लग करके उसमें रख रहे थे। तो प्रॉपर वहाँ पे काम चल रहा था और इतनी सुंदरता थी कि that I can not even tell you. वहाँ पे अगर कोई असम के स्टूडेंट है या फिर अगर कोई असम गया है तो उन्होंने इस ब्यूटी को अपने आप जो है देखा होगा, ठीक है। तो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में कितने बच्चे असम से हैं या अगर किसी ने असम को विजिट करा है तो, ठीक है। तो वो जो है फिर वहाँ जब जा रहे होते हैं वो रास्ते में उस ग्रेवल वाली रोड पे, तो एक ट्रैक्टर निकल के आता है टी एस्टेट से। तो वो जो प्रांजल के पापा या अंकल जो हैं उनका नाम है मिस्टर बरुआ। तो वो गाड़ी को थोड़ा साइड कर लेते हैं, सोचा ट्रैक्टर निकल जाए। अब जब तैसे ट्रैक्टर निकल के जाता है तो राजवीर भाई इतना होमवर्क तो करके आया है ये पढ़ के टी के बारे में, तो वो कहता है अंकल ये सेकंड फ्लश है ना, यानी कि ये वो वाले टी लीव्स जा रही हैं ना जो पूरे वर्ल्ड को सबसे बेस्ट क्वालिटी की टी जो है प्रोवाइड करती है, और इसका सीज़न रहता है मई से जुलाई का, ये मई से जुलाई में मिलती है, ये सेकंड फ्लश है ना। तो अंकल समझ जाते हैं कि ये अपना होमवर्क अच्छे से करके आया है, इसको इतनी नॉलेज है। तो वो कहते हैं हाँ बेटा तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, ये सेकंड फ्लश ही जा रहा है और इसमें वो वाली टी लीव्स हैं जो मिड जो मई से जुलाई तक में जो है इस पीरियड में निकलती है और बेस्ट क्वालिटी की टी लीव्स होती हैं, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हो तुम। तो जो है राजवीर को, को जब वो बात उनको बोलता है तो अंकल कहते हैं कि बेटा तुमने होमवर्क अपना बहुत अच्छे से करके आए हो, यानी कि तुम अच्छे से पढ़ के आए हो यहाँ आने से पहले। तो फिर राजवीर भी खुश हो जाते हैं कि अंकल ने उसकी तारीफ़ कर दी और राजवीर कहते हैं सर अभी तो मुझे और भी बहुत कुछ सीखना है, यानी कि अब जब वो वहाँ रहेगा स्पेशली टी एस्टेट के अंदर तो वो अभी भी बहुत कुछ और सीखना चाहता है। तो विद दिस ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। अगर मैं आपको बताऊँ तो ये चैप्टर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है because I am a tea lover too. तो आप लोग टी लवर हो या कॉफ़ी लवर हो तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। और ये चैप्टर यहाँ पे एंड हो जाता है। बहुत सिंपल सा चैप्टर है बट एग्जाम में क्वेश्चन बहुत सारे आने वाले हैं इस चैप्टर से। ये जो लेजेंड्स है टी को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन डेफिनेटली आता है एग्जाम में। तो अगर आपको क्वेश्चन चेक करने हैं इस चैप्टर के तो उसके लिए वीडियो लिंक गिवन है फर्स्ट कमेंट के अंदर, वहाँ से जाके क्वेश्चन प्रिपेयर कर लो। सिर्फ इसके नहीं, Glimpses of india के तीनों ही पार्ट के क्वेश्चन आंसर्स गिवन है। अगर आप नोट्स चेक करने हैं इस चैप्टर के, ये वाले नोट्स चेक करने हैं या जो मैंने सिंपल नोट्स बना रखे हैं और ज़्यादा फाइव टू सिक्स लाइन्स में तो इसके नोट्स वाइंड अप हो गए हैं, वो चेक करने हैं, समरी चेक करनी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक करनी है, NCERT back question, study material check करना है, तो इंस्टाग्राम आईडी लिंक पे जाके आप जो है एक्सेस कर सकते हो। और सिर्फ इंग्लिश नहीं, एसएसटी का भी गिवन है। तो विद दिस बाय, take best of luck, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।